हेलो नमस्कार दोस्तों तो स्वागत है आपका हमारी यूट्यूब चैनल पर दोस्तों जैसा कि आपको पता है कि जो हमारी बॉड़ी होती है वो 70% पानी होती है और इंसानों की जो बॉड़ी होती है उसके अंदर जो आने आली बिमारी होती है वो भी पानी से ही जर्म लेती हैं क्योंकि दोस्तों आज कल की जो लोगों की लाइफस्टाल हो चुकी वसमें लोग ज्यादा ध्यान देते नहीं है और जो पानी है वो भी काफी ज्यादा पॉल्यूटेड हो चुका है और काफी ज्यादा पॉलूशन उनमें मिल चुका है जिससे बचने के लिए दोस्तों यूज किया जाता है आरो या फिर water purifier तो अगर आप एक अच्छा सा water purifier या फिर आरो खरीदने की सोच रहे हैं और confused ने कि कौन सा आरो आप खरीदें तो आप एक बिल्कुल सही वीडियो पे आए हैं दोस्तो आज की इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को बताने वाला होता है तो आज की इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूँ कि जो आपका पानी है उसके लिए कौन सा water purifier suitable रहने वाला है और साथी साथ मैं आपको बताने वाला हूँ इंडिया में मिलने वाली 5 best water purifier के बारे में जो कि आप खरीद भी सकते हैं तो चलिए दोस्त करें technology के तो आपको RO, UF, UV जैसी technology देखने को मिल जाती है water purifier के अंदर और दोस्तो एक technology और आती है जो कि होती है TDS controller जो कि आपके जो पानी का TDS होता है उसको control करती है ना ही ज्यादा बढ़ने देती ना ही उसको बिलकुल कम होने देती जो कि एक desired level होता है TDS का अपनी body के सफिशिंट उसको maintain करके रखती है अगर दोस्तों बात करें कितना TDS का पानी पीने के लिए अच्छा रहता है WHO के आप से 50 से लेकि 150 PPM तक का TDS वाला पानी आपके लिए पीने के लिए सही रहता है दोस्तों अगर आप सोच रहे हैं यह TDS क्या चीज होती है तो इसका मतलब होता है total dissolved solid मतलब आपके पानी के अंदर कितना solid जो है वो मिला हुआ है इसके अंदर आपका minerals भी होते हैं और pollution भी होता है तो यह चेक करने के लिए दोस्तों एक छोटी सी डिवाइस आती है जिसको बोलते है TDS मीटर तो अगर आप वह खरीदना चाहते हैं तो लिंक मैं काफी सस्ती सी वो डिवाइस आती है दोस्तों अब बात करते हैं RO की जिसकी full form होती है reverse osmosis इसके अंदर दोस्तों क्या होता है कि जो पानी होता है उसको pressure से एक membrane के बीच में से निकाला जाता है जो कि एक semi permeable membrane होती है जिसके अंदर बहुती जादा छोटे छोटे होल्स होते की तो अगर आपके घर का जो TDS है पानी का वो 500 PPM से जादा है तो आपको एक RO water purifier लेना चाहिए दोस्तों जो RO technology होती है इसके अंदर electricity use की जाती है पानी को purifier करने के लिए दोस्तों next होती है UF यानि की ultra filtration इसके अंदर भी दोस्तों आपको एक membrane देखने को मिल जाती है जिस के थुरू जो पानी होता है वो pressure से membrane के बीच में से निकाला जाता है जिससे की membrane के अंदर जो filter लगे होते हैं उसके अंदर काफी छोटे-छोटे holes होते हैं लेकिन दोस्तों वो holes जो होते हैं वो RO की membrane से थोड़े से बड़े होते हैं और उस filter के अंदर जाली के अंदर जो bacteria हो जिसको बोलते हैं UV यानि की ultraviolet filtration इसके अंदर दोस्तों क्या किया जाता है कि जो आपका पानी का chamber होता है उसके अंदर UV light डाली जाती है वो filter के द्वारा जिससे की जो पानी के अंदर bacteria और germs होते हैं वो खतम हो जाते हैं बिलकुली और दोस्तों ये भी 300 से 500 ppm तक के TDS level के सही रहता है दोस्तों एक technology और होती है जिसको बोलते हैं TDS controller क्योंकि दोस्तों जैसे की RO के जो process होता है आप जानते हैं उसमें काफी ज़्यादा छोटे छोटे holes के थूरू पानी को निकाला जाता है जिससे की दोस्तों क्या होता है कि जो bacteria jumps होते हैं वो तो रूखी जाते है साथ ही साथ जो essential mineral होते हैं अपनी body के लिए वो भी कई बार उसके अंदर से निकल जाते हैं और जो पानी आता है वो बिल्कुल mineral less हो जाता है जो कि body के लिए अच्छा नहीं रहता दोस्तों जो mineral होते हैं sodium calcium और potassium तो दोस्तों TDS controller क्या करता है कि जो आपका पानी का TDS होता है उसको इस तरह से maintain करता है कि जो आपका mineral का level होता है वो पानी में से कम ना हो और जो bacteria और germs होता है वो निकल जाए तो यह भी एक काफिछी technology होती है अब दोस्तों बात करें कि इतनी सारी technology तो आपने देख ली लेकिन कौन सी technology वाला water purifier आप खरीदें तो दोस्तों अगर आप आपका budget का कोई issue नहीं है तो मैं दोस्तों आपको एक best option बताऊंगा वो होता है RO plus UV plus UF plus TDS controller जो कि दोस्तों सबसे best combination रहता है water purifier का तो दोस्तों यह तो कुछ points थे कि जिससे कि आपको पता लग जाए कि कौन सा water purifier आपको खरीदना चाहिए अब आगे मैं आप लोगों को ब water purifier इसकी जो water tank की capacity है वो है 7 लेटर और दोस्तों यह जो water purifier है वो सही रहेगा 2000 ppm तक के TDS वाले पानी के लिए इस water purifier का purification water flow है वो है 15 लेटर पारार मतलब दोस्तों एक घंटे में यह purifier आपको 15 लेटर पानी purifier करके दे देगा दोस्तों यह water purifier consume करता है 40 watt की power और इसके आपको 6 stage purification मिलता है मतलब दोस्तों जो पानी इसके अंदर आपको filter होके मिलेगा वो 6 process में से आएगा filter होके जब आपको purified पानी मिलेगा दोस्तों इस water purifier के जो filter की life है वो है 6000 लेटर मतलब दोस्तों इस water purifier से आप 6000 लेटर पानी निकाल लेगे उसके बाद आपको इसके जो filter है उनको change करना पड़ेगा दोस्तों इसके उपर आपको मिलती है एक साल की warranty और इसके जो कुछ extra features है वो है इसके अंदर आपको smart LED indicator मिल जाता है auto shut off mechanism मिल जाता है auto restart मिल जाता है overflow protection मिल जाता है और दोस्तों इसमें आपको मिलता है energy saving mode अब दोस्तों अगर बात करें इस water purifier के बारे में बताने वाला हूं यह सभी वीडियो बनाते समय के prices हो सकता है कि जब आप वीडियो देख रहे हो तो इसके जो प्राइज वो कम्या जादा हो गई हो तो इसलिए सभी के जो link से आपको description box मिल जाएंगे वहाँ पर जाके आप इनकी जो current prices को check कर सकते हैं दोस्तों purification water flow है वो है 10-15 लीटर पर और दोस्तों यह consume करता है 48 watt power इसके अंदर आपको RO plus UV plus MB की water purification technology मिल जाती है और दोस्तों इसके अंदर आपको मिलते है 8 stage water purification इसको उपर आपको एक सल की warranty मिल जाती है और दोस्तों बात करें extra features की तो इसमें आपको LED indicator और free replacement of two pre filter मतलब दोस्तों इसके साथ जो pre filter आते हैं तो उनकी free replacement मिलेगी वो भी दो pre filter की इसके अंदर आपको 90% TDS reduction और ये दोस्तों wall mount और tabletop design है तो आप इसको दिवार पे टांगना चाहें तो वो टांग सकते हैं और अगर आप इसको कहीं पर रख के यूज़ करना चाहें तो वो भी कर सकते हैं आपके TDS वाले पानी को तो मतलब अगर आपके घर का TDS 1500 PPM तक है maximum तो आप इसको लगवा सकते हैं दोस्तों इसका प्यूरिफिकेशन वाटर फ्लो है 13 लीटर परार तो एक घंटे में आपको ये तीरे लीटर के आसपास पानी देदेगा प्यूरिफाय करके और दोस्तों और यह कंजिम करता है 48W की पावड इसके अंदर आपको RO plus UV plus UF और PLUS Mineralizer की टेकनोजी देखने को मिल जाती है विसके अंदर आपको 7-Stage Purification मिलता है और दोस्तों अगर बात करें वारंटी के तो इसके बार आपको Excel की वारंटी मिल जाती है एक्ट्रा फीचर्स की बात करें इसके अंदर आपको insect proof storage tank मिल जाता है जिसके अंदर जो insect वगरा होते हैं वो नहीं जाएंगे दोस्तो बात करें इसकी price की तो इसकी जो price वो है around 10,000 रुपे के आसपास दोस्तो नमबर दो पर है हिंदुस्तान यूनिलिवर का Purit Eco Water इसके अंदर आपको 10 लिटर की water tank capacity मिल जाती है और दोस्तो ये support करता है 2000 ppm के TDS वाले पानी को इसका जो purification water flow है वो है 24 लिटर परा जो कि दोस्तो सबसे ज़ादा है एक घंटे में आपको ये 24 लिटर पानी purify करके दे देगा ये consume करता है 60 watt की power और इसके अंदर आपको मिलती है RO plus UV plus MF की purification technology इसमें आपको 7 stage purification मिलता है और दोस्तो बात करें warranty के तो इसमें आपको एक साल की warranty मिल जाती है extra features की बात करें तो इसमें आपको LED indicator, filter change indicator और 90% TDS reduction, US EPA compliant और दोस्तो इको water saving दोस्तो इको water saving technology जिसके अंदर आपको मिलती है वो बहुत ज़्यादा अच्छी टेक्नोलोजी है जिससे दोस्तो क्या होता है जो इसका wastage पानी होता है वो वापिस से आपका जो overhead जो आपकी च्छ size वो है around 13,000 रुपे के आसपास दोस्तो नंबर एक पे है कैंट supreme प्लस water purifier इसके अंदर आपको 8 लिटर की water tank capacity मिल जाती है और दोस्तो ये support करता है 800 ppm के TDS वाले पानी को इसका जो purification water flow है वो है 20 लिटर परार तो आपको एक घंटे में 20 लिटर purified water ये देदेगा दोस्तो ये consume करता है 60 watt की power को और इसके अंदर आपको मिलता है RO plus UV plus UF plus TDS controller की water purifier technology इसमें आपको multi stage purification मिलता है और दोस्तो इसके उपर आपको मिलती है 1 साल की warranty plus 3 साल की free service जो कि दोस्तो कुल मिला के आपको 4 साल की free service मिल जाती है एक साल warranty period में और 3 साल extra इसके नदर आपको zero water wastage मिलत जिससे कि दोस्तों इसके जो tank है उसके अंदर पानी भरा हुआ है और काफी दिन से आपने उसको use नहीं करा इसी में भरा हुआ है तो इसके अंदर UV rays होती है वो उस पानी को time time पे disinfect करती रहती है और जिसके अंदर जो jumps वगरा डेवलप होते हैं उनको खतम करती रहती है जि की जो price है वो है around 15,000 रुपे के आसपास और दोस्तों आज की वीडियो के लिए बस इतना ही इसी तरह की kitchen related videos को देखने के आप हमरे चैनल को subscribe कर सकते हैं और वीडियो में दिखाएगा जितने भी water purifier हैं सबके links आपको description box में मिल जाएंगे वहाँ पर जाके आप इनके बारे पर भी हमको follow कर सकते हैं वहाँ पर भी आप कोई भी question पूर सकते हैं धन्यवाद दोस्तों